हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है current affairs in 10 Unacademy. जी हाँ दोस्तों, one stop the solution all the current affairs in India. Bank हो, एसएससी हो, बीपीएससी, यूपीएससी, रेलवे, स्टेट पीसीएस, हर exam के टॉप 10 current affairs मिलेंगे आपको अपने इस यूट्यूब चैनल पर। चैनल का नाम याद रखिएगा current affairs in 10। दोस्तों सेशन को स्टार्ट करने से पहले बता दें कि मेरा नाम है Ravi Pratap कर्ण, मेरे पास 9 सालों का पढ़ाने का एक्सपीरियंस है और इससे पहले मैं कई सारे इंस्टीट्यूशंस में पढ़ा चुका हूं। सबसे पहले क्या करना है कि आपको अपने मोबाइल में लर्निंग ऐप इंस्टॉल करनी है Unacademy. Unacademy की बात करें तो 30 से ज्यादा कैटेगरीज पर अलग-अलग सर्विसेज प्रोवाइड करता है। आप हमसे किसी भी कैटेगरी से जुड़ सकते हैं, हर कैटेगरी के लिए यहाँ पर बेस्ट Educator अवेलेबल हैं। आपके लिए मैंने बनाया है Telegram Channel, आप इस लिंक के माध्यम से हमसे जुड़ सकते हैं, जहां की exam से रिलेटेड अपडेट्स आपको हमेशा मिलते रहेंगे। बैंक Subscription की बात करें तो हमारे पास जो 1 महीने, 3 महीने, 6 महीने, 12 महीने, 24 महीने के Subscription है, जहां पर एक स-, साल के लिए अगर आप Subscription लेते हैं तो उसके लिए फी है टोटल 6000 और 2 सालों के लिए Subscription लेते हैं तो उसकी फी है 7200 रुपए। लेकिन जैसे ही मेरा रेफरल कोड आप यूज करेंगे RPK10, तो आपको 10% तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। यानी कि जहां पर एक सालों के लिए फी थी 6000, वहां लेंगे कितने 5400, और जहां पर 2 सालों के लिए फी थी 7200, वहां लेंगे 6480 रुपए। तो याद रखिएगा मेरा ये रेफरल कोड RPK10। आज का जो सेशन है दूसरा सेशन, मैंने पहला सेशन रखा था स्टेट कैपिटल एंड सीएम और दूसरा सेशन है ये state capital CM and governor. तो पहला जो स्टेट है वो है मणिपुर, नाम सुना होगा आपने मणिपुर, कैपिटल कहां इम्फाल, और इसके जो चीफ मिनिस्टर है वो एन बीरेन सिंह। याद रखिएगा मणिपुर के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो कौन है, एन बीरेन सिंह। गवर्नर है यहां पर नजमा हेपतुल्ला, नजमा हेपतुल्ला जो पहले अल्पसंख्यक मामलों के मंत्री रह चुकी है, अभी जो है वो गवर्नर है कहां की, तो मणिपुर की। दूसरा है मेघालय। मेघालय की बात करें तो मेघालय की जो कैपिटल है वो कहां है, शिलोंग। मेघालय कैपिटल कहां, शिलोंग। और चीफ मिनिस्टर कौन है यहां, तो कोरनाड संगमा। याद रखिएगा मेघालय के चीफ मिनिस्टर कौन है, कोरनाड संगमा। और यहां पर जो गवर्नर है वो कौन है, तथागत राय। तो मेघालय, मेघालय का जो कैपिटल है वो कहां, शिलोंग, और यहां पर चीफ मिनिस्टर कौन है, कोरनाड संगमा, कोरनाड संगमा, और इसके गवर्नर कौन है, तथागत राय। देखिए दोस्तों ये सब सेशन जो है अगर आप 2 बार 3 बार पढ़ते हैं तो चीजें नाम आपको ऐसे ही याद हो जाएगा, ठीक। नेक्स्ट जो है वो तीसरा है मिजोरम, ठीक। मिजोरम की हम बात करें तो मिजोरम का जो, आ, राजधानी है यानी कैपिटल वो कहाँ है, तो आइजॉल। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है अभी, तो जोरा, आ, मथंगा, यानी कि जोरा माथंगा, जोराम थंगा कहें तो अभी चीफ मिनिस्टर कौन है, जोराम थंगा। और यहाँ पर जो गवर्नर है वो कौन है, तो पी एस श्रीधरन पिल्लई। याद रखिएगा पी एस श्रीधरन पिल्लई। उसके बाद हम बात करें नागालैंड, तो नागालैंड की कैपिटल कहाँ है, तो कोहिमा। नागालैंड की कैपिटल कहाँ, कोहिमा। और यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन है, तो नेफ्यू रियो, नेफ्यू रियो। और यहाँ पर जो गवर्नर है वो कौन है अभी, आर, आर एन रावी। याद रखिएगा आर एन रावी, आर एन रवि।
ओडिशा की बात करें तो ओडिशा में जो कैपिटल है वो कहाँ है? भुवनेश्वर। और चीफ मिनिस्टर कौन है? तो नवीन पटनायक, याद रखिएगा नवीन पटनायक। और गवर्नर कौन है यहाँ पर? गणेशी लाल। यानी कि पहला मणिपुर, मणिपुर के कैपिटल कहाँ? इम्फाल। चीफ मिनिस्टर कौन है? एन बीरेन सिंह। और गवर्नर कौन? तो नजमा हेपतुल्ला। मेघालय की बात करें तो मेघालय का कैपिटल कहाँ? शिलोंग। इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? कोरनाड संगमा। और गवर्नर कौन है? तथागत राय। नेक्स्ट है मिजोरम। मिजोरम की बात करें तो मिजोरम का कैपिटल कहाँ? आइजोल। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? तो आ, जोरामथंगा, जोरामथंगा। और यहाँ पर गवर्नर कौन है? तो पी एस श्रीधरन पिल्लई। नागालैंड की बात करें तो नागालैंड की कैपिटल कहाँ? कोहिमा। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? नेफ्यू रियो। और गवर्नर कौन है? तो ए आर एन रवि। ओडिशा की बात करें तो ओडिशा का जो कैपिटल है वो है कहाँ? भुवनेश्वर। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और गवर्नर कौन है? तो गणेशी लाल। नेक्स्ट जो स्टेट है उसमें रखा गया पंजाब। पंजाब की जो कैपिटल है वो कहाँ? चंडीगढ़। यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह, याद रखिए कैप्टन अमरिंदर सिंह। और गवर्नर कौन है? तो बीपी सिंह बेडनौर, बीपी सिंह बेडनौर। यानी कुल मिलाकर बात करें तो पंजाब की कैपिटल कहाँ? चंडीगढ़। चीफ मिनिस्टर कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह। और गवर्नर कौन है? तो बीपी सिंह, बीपी सिंह बेडनौर। नेक्स्ट है राजस्थान। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान की वर्तमान में जो चीफ मिनिस्टर है वो अशोक गहलोत। और यहाँ पर जो कैपिटल है वो कहाँ? जयपुर। वर्तमान में जो कालराज मिश्रा जो है यहाँ के गवर्नर हैं, कालराज मिश्र, जो पहले इससे पहले micro small and medium enterprises minister थे इंडिया के। यानी कि पंजाब जो है उसके कैपिटल है चंडीगढ़, चीफ मिनिस्टर कौन है? तो कैप्टन अमरिंदर सिंह। और गवर्नर कौन है? तो बीपी सिंह बेडनौर। राजस्थान की बात करें तो राजस्थान का कैपिटल कहाँ? जयपुर। चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और गवर्नर कौन है? कालराज मिश्रा। सिक्किम की बात करें तो सिक्किम का कैपिटल कहाँ है? गैंगटॉक। सिक्किम के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो प्रेम सिंह तामांग। और गवर्नर कौन है? तो यहाँ गंगा प्रसाद, गंगा प्रसाद। तमिलनाडु की बात करें तो तमिलनाडु के कैपिटल कहाँ है? चेन्नई। और यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन है? तो इद्दापड्डी के पलानी स्वामी, आप याद रखिएगा ई के पलानी स्वामी, ई के पलानी स्वामी। और जो यहाँ पर जो गवर्नर है वो है बनवारी लाल पुरोहित, कहाँ पे? तमिलनाडु में। यानी कि तमिलनाडु के जो कैपिटल है वो कहाँ है? चेन्नई। और यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो ई के पलानी स्वामी। और गवर्नर कौन है यहाँ पर? बनवारी लाल पुरोहित। तेलंगाना की बात करें तो तेलंगाना के कैपिटल कहाँ? तो हैदराबाद। और यहाँ पर चीफ मिनिस्टर कौन है? तो अभी के चंद्रशेखर राव, ठीक। और साथ ही साथ गवर्नर कौन है? तो तमिलिसाई सुंदराजन, तमिलिसाई सुंदराजन। आपको बता दें नॉलेज के लिए, अभी जो हेलीकॉप्टर मनी का कंसेप्ट आया है, इनको चर्चा में यही लाया था, लाए, लाए थे के चंद्रशेखर राव, जो तेलंगाना के क्या हैं तो चीफ मिनिस्टर है। इन्होंने कहा कि भारत की अर्थव्यवस्था बहुत ज्यादा गड़बड़ हो रही है, तो सरकार को सबके खाते में पैसा देना होगा, जिससे क्या होगा कि उसकी परचेजिंग पावर बढ़ेगी, लोग सामान खरीदेंगे, जिससे हमारे देश की अर्थव्यवस्था सुधरेगी। इसी मनी को हम लोग कहते हैं हेलीकॉप्टर मनी।
ठीक, लेकिन याद रखिएगा हेलीकॉप्टर मनी और डीबीटी में अंतर है। डीबीटी होता है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की कुछ ही लोगों के बैंक खाते में पैसा दिया गया। हेलीकॉप्टर मनी में क्या होता है कि जब रेट ऑफ इंटरेस्ट बिल्कुल जीरो हो जाए, इसी का कंसेप्ट जो है अभी तेलंगाना के मुख्यमंत्री के चंद्रशेखर राव लेकर के आए थे। नेक्स्ट जो स्टेट है वो है त्रिपुरा। त्रिपुरा की बात करें तो त्रिपुरा के जो कैपिटल है वो कहाँ है? तो अगरतला। त्रिपुरा में चीफ मिनिस्टर कौन है? तो बिप्लब कुमार देव। और गवर्नर कौन है? तो रमेश बाइस। याद रखिएगा रमेश बाइस। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश की कैपिटल कहाँ? लखनऊ। चीफ मिनिस्टर कौन है? योगी आदित्यनाथ। और गवर्नर कौन है? तो आनंदीबेन पटेल। कौन है यहाँ पर गवर्नर? आनंदीबेन पटेल। उसके बाद क्या था? उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल जो है वो कहाँ है? तो देहरादून। यहाँ के चीफ मिनिस्टर कौन है? तो त्रिवेंद्र सिंह रावत, यानी त्रिवेंद्र सिंह रावत। और यहाँ पर गवर्नर कौन है? तो बेबी रानी मौर्य। वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल कहाँ है? तो कोलकाता। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? तो ममता बनर्जी। और गवर्नर कौन है? तो जगदीप धनखड़। कौन है वेस्ट बंगाल में गवर्नर? तो जगदीप धनखड़। यानी कि त्रिपुरा की कैपिटल कहाँ? अगरतला। चीफ मिनिस्टर कौन है? बिप्लब कुमार देव। और गवर्नर कौन? रमेश बायस। अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो कैपिटल कहाँ? लखनऊ। चीफ मिनिस्टर कौन? योगी आदित्यनाथ। गवर्नर कौन? आनंदीबेन पटेल। उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड की कैपिटल कहाँ? तो देहरादून। और गैरिसन हो जाता है इसका ये समर कैपिटल। चीफ मिनिस्टर जो है त्रिवेंद्र सिंह रावत और गवर्नर कौन? तो बेबी रानी मौर्य। वेस्ट बंगाल की बात करें तो वेस्ट बंगाल की कैपिटल कहाँ? कोलकाता। चीफ मिनिस्टर कौन है? तो ममता बनर्जी। और गवर्नर कौन? जगदीप धनखड़। थैंक यू दोस्तों, अगर ये मेरा सेशन आपको पसंद आया तो आप यूट्यूब चैनल पर जाइएगा, current affairs in 10 चैनल पर जाकर कमेंट करिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन को हिट करिए, अपने दोस्तों को बताइए Current Affairs के बारे में। मैं डेली लेकर के आता हूं आपके बीच 10 मिनट के टोटल 5 सेशंस, यानी कि 50 एमसीक्यूज Current Affairs के। किसी भी एग्जाम का Current Affairs जो है इस सेशन से बाहर, यानी कि, आ, Current Affairs यहां से बाहर नहीं जाएगा। मेरा रेफरल कोड याद रखिएगा RPK10। और आप हमसे टेलीग्राम पे जुड़ सकते हैं जी ए वाई Ravi Pratap कर्ण। आप अपने मोबाइल फोन में इंस्टॉल करिएगा Unacademy लर्निंग ऐप, उसके बाद जाइएगा मैनेज गोल, फिर सेलेक्ट करिएगा एसएससी या बीपीएससी या यूपीएससी या फिर बैंक या रेलवे, और फिर वहां पर जाने के बाद Subscription में जाना है और फिर ये मेरा रेफरल कोड डालना RPK10 और आपको 10% तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। मेरा नाम भी है Ravi Pratap कर्ण और मेरे नाम का शॉर्ट कोड है RPK10। ठीक है, thank you, thank you so much. फिर हम अगले सेशन में फिर लेकर के आएंगे Current Affairs. तो 10 मिनट के टोटल 5 सेशन। चैनल का नाम जरूर याद रखिएगा current affairs in 10। Thank you, thank you so much.